Cisf tradesman recruitment 2021। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel wayofcarrier में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो आपके लिए लेटेस्ट जो वैकेंसी दोस्तों निकल कर आई है Cisf tradesman के रिक्रूटमेंट के बारे में, तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, पूरी जानकारी जो इस वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड की जाएगी। तो दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन किसी भी भर्ती के रिगार्डिंग हो आप तक पहुंच सके। साथ ही दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आपको WhatsApp नंबर और दोस्तों टेलीग्राम चैनल की लिंक मिलेगी, वहां पे दोस्तों आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइएगा। साथ ही WhatsApp पे आप मैसेज कीजिएगा, जिससे आप जो है ग्रुप में ज्वाइन हो सके और लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुँच सके। चलिए दोस्तों लेके चलते हैं आपको अपडेट की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल जो पोस्ट रहने वाली है 577 पदों पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है Cisf constable tradesman post के लिए। पूरी जानकारी वीडियो में आपको मिल जाएगी दोस्तों। और दोस्तों ये वैकेंसी आपकी 2022 की होने वाली है, ठीक है, क्योंकि 2021 तो अब आपका दी एंड हो चुका है। अभी दोस्तों पूरी जानकारी इस वीडियो में देखिए आपको मैं दिखा दूंगा। अब देखिए किस किस पोस्ट के लिए दोस्तों ये रहने वाला है। तो दोस्तों बार्बर के लिए, बूट मेकर, कुक में जो माली, पेंटर, स्वीपर, कारपेंटर और दोस्तों आपका वॉशरमैन के पोस्ट पर दोस्तों ये भर्ती आपकी होने वाली है ट्रेड्समैन की 577 पदों पर। अभी दोस्तों एज लिमिट की यहाँ पे बात करें तो 18 से 23 एज आपकी रखी गई है और एज कब तक काउंट की जाएगी, 1/8/2021 तक आपकी 18 से 23 के बीच में होनी चाहिए। अभी दोस्तों एज में छूट आपको मिलने वाली है, ठीक है, 2/8/1996 से 1/8/2001 के बीच में आपकी ये जो आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, ठीक है। अभी एज में छूट आपको जैसे जनरल वालों को मिल नहीं मिलती है, ओबीसी को 3 साल की मिलती है और एससी एसटी को 5 साल की मिलती है, वो छूट आपको यहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है। लेवल 3 की आपको जो यहाँ पे सैलरी भी मिलने वाली है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपका 10वीं पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखा है और स्किल ट्रेड आपको जो एक्सपीरियंस मांगा गया है, जिस भी आप ट्रेड से अप्लाई करोगे उसमें जो आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। और उसके अलावा दोस्तों आपके वो केवल 10वीं पास आप अप्लाई कर सकते हैं। फीस की बात करें तो दोस्तों आपके जनरल ओबीसी के लिए यहाँ पे 100 रुपये चार्ज रखा गया है और दोस्तों उसके अलावा जो अन्य पोस्ट के लिए आपका जो यहाँ पे फ्री में रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपका पूरा यहाँ पे CISF CTTM exam date and physical detail भी यहाँ पे दी गई है। आपका सबसे पहले देखिए जनरल ओबीसी एससी ईडब्ल्यूएस वालों का 170 सेंटीमीटर हाइट और चेस्ट 80 से 85 होनी चाहिए और जो स्पेशल एरिया से जो बिलोंग करते हैं उनके लिए 165 सेंटीमीटर आपकी हाइट और दोस्तों 78 सेंटीमीटर आपकी जो चेस्ट होनी चाहिए। और दोस्तों यहाँ पे ट्रिप्स एरिया से बिलोंग करने वालों की एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट और छिहत्तर सेंटीमीटर आपकी चेस्ट जो यहाँ पे होनी चाहिए। बात करें दोस्तों रनिंग वगैरह की, तो जो जिसका जो आपका चेस्ट वगैरह जिसकी सही होगी, हाइट सही होगी, वो रनिंग में हिस्सा लेगा। एक पॉइंट छः किलोमीटर की रनिंग दोस्तों यहाँ पे होने वाली है और साढ़े छः मिनट में आपको जो है यहाँ पे कंप्लीट करनी है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बात करें आपका एग्जाम के बारे में, तो दोस्तों एग्जाम आपका यहाँ पे दिया गया है कि फिजिकल के बाद आपका एग्जाम होगा। जो फिजिकल क्लियर करेगा उसको एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। सौ नंबर का आपका एग्जाम होगा दो घंटे का, जिसमें आप जो है जनरल ई डब्ल्यू एस और एक्स सर्विसमैन को पैंतीस परसेंट नंबर अनिवार्य है, एस सी एस टी को तैंतीस परसेंट नंबर लाने अनिवार्य है। सब्जेक्ट आपके क्या क्या रहेंगे, सिलेबस आपका ये रहने वाला है जनरल नॉलेज और general awareness, mathematic, analytic aptitude और दोस्तों उसके अलावा जो आपके जनरल नॉलेज हिंदी इंग्लिश वगैरह के जो आपके यहाँ पे क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद में सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों यहाँ पे दिया गया है, पीईटी पीएसटी डॉक्यूमेंटेशन और ट्रेड टेस्ट आपका पहले होगा, उसके बाद आपका रिटन टेस्ट होगा, उस लास्ट आपका मेडिकल एग्जाम होगा, ठीक है, मेडिकल होगा आपका। तो दोस्तों सबसे पहले आपका फिजिकल के बाद में ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे दी गई है एप्लीकेशन स्टार्ट की, तो दोस्तों यहाँ पे दिसंबर 2021, तो दोस्तों दिसंबर के लास्ट तक आपके जो फॉर्म जो है फिलअप करवा लिए जाएंगे। दी गई जानकारी दोस्तों अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।